हेलो एवरीवन, आज अपना parabola का सेवन्थ क्लास है। आज की क्लास में हम लोग parabola से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे और फोकल कॉर्ड ऑफ parabola के बारे में पढ़ेंगे। parabola में ना अगर ओवरऑल पूरा parabola को पढ़ लोगे तो उसमें ना मैं क्या-क्या बोलूँगा आप लोगों को, कम से कम ये चीज़ तो अपने को ध्यान ही रखना है parabola में। फोकल कॉर्ड ऑफ parabola मतलब उनके कुछ प्रॉपर्टीज़ बताऊंगा मैं फोकल कॉर्ड के बारे में। Okay, tangent to the parabola, ठीक है, नॉर्मल टू the parabola, ये तीन चीज़ इस पूरा parabola का बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीन चीज़, properties of focal chord, properties of tangent and condition of tangency, और properties of normal and condition for normal, ठीक है। तो ये तीन टॉपिक अपने को parabola में बहुत अच्छे से पढ़ना है, जिसमें पहला टॉपिक आज करने वाले हैं, दूसरा टॉपिक भी हो सकता है आज ही स्टार्ट हो जाएगा, फिर देखेंगे। तो तीन चीज़ ध्यान से रखना, अभी तक जितना भी पढ़े हो वो तो बेसिक था। अब parabola में हम लोग को ना फोकल कॉर्ड के बारे में देखना है और उसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखना है, टेंजेंट, parabola के टेंजेंट के बारे में पढ़ना है और प्रॉपर्टीज़ ऑफ टेंजेंट के बारे में पढ़ना है, ठीक है। parabola के नॉर्मल के बारे में पढ़ना है और प्रॉपर्टीज ऑफ नॉर्मल के बारे में देखना है। ये तीन चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो parabola और सर्कल से मिक्स रहते हैं, जैसे एक लाइन होगा जो parabola पे भी टेंजेंट होगा और, अ, सर्कल पे भी टेंजेंट होगा, ठीक है ना। कॉमन टेंजेंट से क्वेश्चन आता है, पैर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में कॉमन टेंजेंट से हर बार क्वेश्चन आते हैं JEE में, तो वो अपने को देखेंगे, ठीक है ना। तो अभी मैं आपको एक रफ आइडिया दिया हूँ कि parabola में ना ये तीन टॉपिक तो आपका एकदम अच्छा होना चाहिए। क्या क्या? फोकल कॉर्ड के बारे में, टेंजेंट टू the parabola के बारे में और नॉर्मल टू the parabola के बारे में। जैसे फोकल कॉर्ड में क्या पढ़ेंगे कि प्रॉपर्टीज ऑफ फोकल कॉर्ड पढ़ेंगे, फिर जब टेंजेंट के बारे में पढ़ेंगे तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पढ़ेंगे एंड प्रॉपर्टीज ऑफ टेंजेंट पढ़ेंगे। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट में हम लोग कंडीशन फॉर टेंजेंट ड्रॉ, एक डेरिवेशन ड्रॉ करेंगे, ठीक है ना। कंडीशन फॉर टेंजेंसी, जैसे हम लोग कंडीशन फॉर सर्कल में, जब सर्कल के चैप्टर में जब सर्कल पढ़े थे तो वहाँ पे भी ड्रॉ किए थे कंडीशन फॉर टेंजेंट। कोई भी लाइन अगर y equal to m x plus c होता है और अगर मान लो circle x square plus y square equal to r square होता है तो c equal to r under root one plus m square, that is what, वो कंडीशन ऑफ टेंजेंट होता था। इसी तरह आज के भी क्लास में हम लोग, आज नहीं हो पाएगा तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंडीशन ऑफ टेंजेंट देखेंगे, ठीक है। तो अभी पहले एक क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके बाद फोकल कॉर्ड के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये भी क्वेश्चन एक कंसेप्ट बेस्ड है। तो देखो क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि the equation of latus rectum of a parabola is this, जो ये parabola का लेटस रेक्टम का इक्वेशन दिया हुआ है, and the equation of tangent at the vertex is this, मतलब टी भी दिया हुआ है, लेटस रेक्टम का इक्वेशन दिया हुआ है और टेंजेंट एट वर्टेक्स का इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो लेटस रेक्टम का इक्वेशन क्या दिया हुआ है, x plus y equal to eight है, तो इधर ले लेंगे तो हम उसको क्या हो जाएगा, minus eight equal to zero.
टेंजेंट एट वर्टेक्स का क्या इक्वेशन दिया हुआ है? Tangent at vertex x plus y minus twelve equal to zero, है ना। और इतना ये ध्यान रखना, अभी आप लोग नोट करके कॉपी पे लिख लो कि लेटस रेक्टम, लेटस रेक्टम और टेंजेंट एंड वर्टेक्स हमेशा, चाहे कैसा भी पैराबोला हो, हमेशा पैरेलल ही होता है। जैसे मैं एक रफ फिगर बना रहा हूँ, जैसे ये एक पैराबोला है, ठीक है। अब ये, ये ऐसा मत सोचिएगा कि ये y square equal to four a x है, मैं कोई भी एक पैराबोला ड्रॉ किया हूँ, ठीक है, जिसका ये एक्सिस होता है, ये एक्सिस है पैराबोला का। आपको लग रहा होगा एक्स एक्सिस है, नहीं, एक्सिस ऑफ पैराबोला है, कोई भी पैराबोला हो, कैसा भी पैराबोला। ये क्या है, टेंजेंट एट वर्टेक्स है, और ये क्या है, लेटस रेक्टम है, और sorry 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 latus rectum तो यहाँ होगा ना, ठीक है ना, लेटस रेक्टम है और ये टेंजेंट एट वर्टेक्स है। तो latus rectum, tangent at vertex और डायरेक्ट्रिक्स, ये तीनों हमेशा पैरेलल होता है। और डायरेक्ट्रिक्स भी लिख लो आप, डायरेक्ट्रिक्स भी, है ना। तो ये हमेशा पैरेलल होगा, चाहे कैसा भी पैराबोला हो, ये तीनों लाइन हमेशा पैरेलल होगा और ये तीनों हमेशा एक्सिस पे परपेंडिकुलर होगा। Latus rectum comma tangent at vertex comma directrix, ये तीनों हमेशा किस पे परपेंडिकुलर होंगे, एक्सिस पे परपेंडिकुलर होगा, ठीक है ना। ये परपेंडिकुलर टू the axis का कंडीशन ड्रॉ किया हूँ, ओके। तो इस क्वेश्चन से मेरा एक ये टारगेट था कि आपको ये रिवाइज करवा दूँ कि latus rectum, tangent at vertex और डायरेक्ट्रिक्स हमेशा पैरेलल होता है, कैसा भी पैराबोला हो, स्टैंडर्ड पैराबोला हो या शिफ्टेड पैराबोला हो या फिर आपका इंक्लाइंड पैराबोला हो, ठीक है। और latus rectum, tangent at vertex और डायरेक्ट्रिक्स क्या होता है, हमेशा परपेंडिकुलर होता है एक्सिस पे। लेटस रेक्टम क्या होता है, डबल ऑर्डिनेट जो फोकस से पास करे, है ना, डबल ऑर्डिनेट जो फोकस से पास करे। और डबल ऑर्डिनेट कैसा होता है, क्या होता है, एक ऐसा कॉर्ड जो परपेंडिकुलर हो पैराबोला पे, उसको डबल ऑर्डिनेट बोलते हैं। और यही डबल ऑर्डिनेट जब फोकस से पास करती है तो इसको हम लेटस रेक्टम बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब सुनो नेक्स्ट को, अब यहाँ पे कह रहा है, अच्छा अब देखो यहाँ पे फोकस का कोऑर्डिनेट क्या होगा, ए कॉमा जीरो। तो वर्टेक्स और फोकस के बीच का डिस्टेंस ए होता है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो टेंजेंट एट वर्टेक्स है और लेटस रेक्टम है, इसके बीच का डिस्टेंस ए होता है। देखो दो पैरेलल लाइन है ना, ये हमेशा हर जगह पैरेलल ही होगा। ये डिस्टेंस, जो डिस्टेंस यहाँ होगा वही डिस्टेंस यहाँ होगा, वही डिस्टेंस यहाँ होगा, वही डिस्टेंस ये भी होगा, मतलब ये सारा डिस्टेंस सेम होगा। पैरेलल लाइन है, दो पैरेलल लाइन है तो हमेशा डिस्टेंस सेम होगा। हाँ, अगर ऐसा इंटरसेक्टिंग लाइन होगा तो ये डिस्टेंस कुछ होगा, ये और कम हो जाएगा, ये और कम होगा, और कभी ये डिस्टेंस जीरो भी होगा, फिर जीरो से ज़्यादा भी होने लगेगा, है ना। पहले डिक्रीज होगा, फिर जीरो होगा, फिर इंक्रीज होने लगेगा डिस्टेंस। तो जब इंटरसेक्टिंग लाइन होंगे और पैरेलल लाइन के बीच का हमेशा डिस्टेंस कुछ ना कुछ होगा जो कांस्टेंट डिस्टेंस होगा। तो ये टेंजेंट एट वर्टेक्स और फोकस के बीच का डिस्टेंस, टेंजेंट एट वर्टेक्स और फोक ये लेटस रेक्टम का डिस्टेंस हमेशा क्या होगा, ए ही होगा, है ना। तो अपने को पूछ रहा है find the length of latus rectum. Length of latus rectum क्या होता है, फोर ए होता है। लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम क्या होता है, फोर इंटू ए होता है, है ना। और ए क्या होता है, A is the distance between, वर्टेक्स एंड फोकस, या आप कह सकते हो A is the distance between tangent at vertex and latus rectum. Okay, तो अपने को क्या निकालना है, ए निकालना है, और ए निकाल लेंगे तो अपने अपना क्वेश्चन हो जाएगा। मान लेट से मान लो ए का वैल्यू फोर आ गया तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन हो जाएगा लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। तो देखते हैं अभी ए का वैल्यू क्या आएगा। तो ये दो पैरेलल लाइन है, जो इन दोनों लाइन के बीच का डिस्टेंस होगा, टेंजेंट एट वर्टेक्स और लेटस रेक्टम के बीच का जो डिस्टेंस होगा वही ए भी होगा ना, क्योंकि देखो ये डिस्टेंस हमेशा सेम ही होगा ना, वही ए होगा। तो ये दो पैरेलल लाइन है, पैरेलल लाइन के बीच का डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, देखो जैसे A x plus B y plus C one equal to zero, ये एक लाइन है। इसी के पैरेलल अगर मैं दूसरा लाइन लिखूँ ना, तो जब दो लाइन पैरेलल होते हैं ना तो उनके जो जनरल फॉर्म में उनके एक्स वाई का कोफिशिएंट सेम होता है, बस कांस्टेंट टर्म अलग अलग होता है। ओके, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, C one minus C two upon under root A square plus B square. क्या हो जाएगा ये distance, C one minus C two upon under root A square plus B square, है ना। तो यहाँ पे ये दोनों लाइन पैरेलल है तो इनके बीच का डिस्टेंस लगाते हैं, C one minus C two, C one क्या माइनस एट है, सी टू क्या है माइनस ट्वेल्व है, और ए देखो तो दोनों का एक्स का कॉफिशिएंट वन वन है, ए वन है, बी क्या है, बी भी वन है, तो ये डिस्टेंस इनके बीच का हो जाएगा। देखिए तो डिस्टेंस बिटवीन देम क्या होगा, डी इक्वल टू इनके बीच का डिस्टेंस मान लो डी है, तो सी वन, सी वन तो माइनस एट है, minus of C two, C two कितना है माइनस ट्वेल्व है, मॉड में लिख दीजिए इसको। मॉड में क्यों लिखते हैं, क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होता है, तो कुछ निगेटिव भी आएगा तो उसको पॉजिटिव लेना है। Under root A square plus B square, A भी वन है बी भी वन है, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, तो डी इक्वल टू कितना हो गया, plus twelve minus eight four upon root two, तो ये हो जाएगा टू रूट टू, है ना। तो distance between tangent at vertex और लेटस रेक्टम क्या आ गया, टू रूट टू हो गया। ओके, तो हम कह सकते हैं क्या ए की, देखो ये ना मैं यहाँ पे एक चीज़ कर दिया, यहाँ पे मैं फोकस कोऑर्डिनेट स्टैंडर्ड फॉर्म वाला लिख दिया ए कॉमा जीरो, तो ज़रूरी नहीं है कि फोकस एक्स कोऑर्डिनेट पे ही होगा, मतलब एक्स एक्सिस ही फोकस होगा, फोकस कुछ भी होगा, बट इतना ध्यान रखना कि जो टेंजेंट एट वर्टेक्स और लेटस रेक्टम के बीच का डिस्टेंस होता है वही यहाँ पे वर्टेक्स और फोकस के बीच की डिस्टेंस होती है। तो मैं स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करके डिस्टेंस तो मैं कल भी बताया था, कल के क्लास में जब हम लोग सिक्स सेवन्थ क्लास में पढ़े थे कि टेंजेंट वर्टेक्स, एक मिनट रुकिएगा, तो हम लोग क्या देखे हुए हैं यहाँ पे, वर्टेक्स और फोकस के बीच का डिस्टेंस ना ए होता है। कल के क्लास में हम लोग क्या पढ़े थे, जो सेवन्थ क्लास जब हम लोग पढ़े थे, क्या पढ़ाए थे कि पैराबोला कहीं पे भी शिफ्ट हो जाए इक्वेशंस चेंज होंगे बट डिस्टेंस चेंज नहीं होगा। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में वर्टेक्स और फोकस के बीच का डिस्टेंस ए होता था।
फोर ए एक्स वाला मतलब एक्स का कॉफिशियंट अगर फोर ए है तो वो एक फोर के साथ जो होता है फोर ए ए होता है। तो सिमिलरली यहाँ पे भी कैसा भी पैराबोला हो, जब मैं वर्टेक्स और फोकस के, जैसे देखो टेंजेंट एट वर्टेक्स और लेटस रेक्टम के बीच का डिस्टेंस निकाला तो वो जो भी निकलेगा वो ए ही होगा बच्चों, उसको आप ए मान सकते हो, मानोगे क्या, होगा ही, ठीक है ना। तो ए हो गया। तो नाउ क्या क्या कह रहा है, अच्छा ये तो इतना यूनिट्स आ गया, इसको आप यूनिट्स में लिख लीजिए और ये ए की वैल्यू हो गई length of latus rectum. So L L R, L L R का मतलब क्या होता है, length of latus rectum four into A, तो फोर इंटू ए की वैल्यू क्या होगी, टू रूट टू, तो फोर टू जा एट रूट टू, आया समझ में। तो ये अपना क्या आ गया, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम आ गया, ठीक है। चलिए लिख लीजिए इसको। देखो बच्चों नाउ अब हम लोग ना फोकल कॉर्ड के बारे में पढ़ने वाले हैं। फोकल कॉर्ड क्या होता है एक बार फिर से मैं लिख दिया हूँ। Chord of parabola passes through the focus, कोई भी कॉर्ड जो फोकस से पास करे, पैराबोला के फोकस से पास करे, वो पैराबोला का फोकल कॉर्ड कहलाता है, कैसा भी कॉर्ड हो, ठीक है ना। अच्छा कॉर्ड क्या होता है, कॉर्ड होता है एक ऐसा लाइन सेगमेंट जिसका एंड पॉइंट उस पैराबोला पे लाई करे। देखो देखो इसका एंड पॉइंट पैराबोला पे लाई कर रहा है तो ये कॉर्ड ऑफ पैराबोला कहलाएगा। और यही अगर फोकस से पास करने लगे, यही अगर फोकस से पास करने लगे तो इसको बोलते हैं focal chord of the parabola. Okay, similarly जैसे सर्कल में, सर्कल का कॉर्ड क्या होता है, एंड क्या हो, सर्कल के, सर्कल पे लाई करे, ठीक है ना। तो कैसा भी कर्व हो, जिस कर्व का कोई भी कर्व हो, जैसे ये एक कर्व है तो इसका मान लो एक दोनों एंड क्या कर रहा है, इस कर्व पे लाई कर रहा है, तो ये वाला लाइन इस कर्व का कॉर्ड कहलाएगा, ठीक है ना। तो किसी भी कर्व के कॉर्ड का मतलब होता है, कॉर्ड का मतलब होता है कोई भी लाइन सेगमेंट जिसका दोनों एंड पॉइंट उस पर्टिकुलर कर्व पे लाई करे, तो वो वाला लाइन सेगमेंट उस पर्टिकुलर कर्व का कॉर्ड कहलाएगा। ओके, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, फोकल कॉर्ड ऑफ पैराबोला क्या होता है, chord of parabola passes through the focus is called focal chord of parabola. सुनो, मैं सिंपल पहला वाला लिया हूँ, y square equal to four A x लिया हूँ, तो यहाँ पे इसका फोकल कॉर्ड ये ए बी है, फोकस से पास कर रहा है, एफ फॉर फोकस लिखा हुआ है, तो यहाँ से पास कर रहा है, तो ये फोकल कॉर्ड ऑफ पैराबोला हो जाएगा, है ना। नाउ देखो, मैं यहाँ पे ना पाँच छः प्रॉपर्टीज फोकल कॉर्ड का बताऊंगा, जिसमें मो-, मोस्टली तीन या चार प्रॉपर्टीज प्रूफ करने की जरूरत पड़ेगी, बाकी आपको समझ लेना है बस, ठीक है। प्रूफ इसलिए करेंगे ताकि वो याद हो जाए हमें, ओके, प्रूफ से याद हो जाता है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ फोकल कॉर्ड में पहला प्रॉपर्टीज है, पहले इसको लिख लेना है फिर समझाऊंगा। देखो, if the, पहले सुन लो, if the chord joining two points, मान लो कोई कॉर्ड है, जैसे लेट से ये ए बी था ना, तो इसको मैं पी क्यू मान लेता हूँ। तो इस पी क्यू पे कोई भी आर्बिट्रेरी पॉइंट या फिर मैं पैरामेट्रिक पॉइंट में क्या मान सकता हूँ, parametric coordinate A T square comma two A T कल पढ़े हैं। तो मैं यहाँ पे टी वन टी टू इसलिए मेंशन किया हूँ क्योंकि हमें दो पॉइंट यहाँ पे लेट करना है। तो एक को मैं A T one square comma two A T one मान लिया और दूसरे को A two two T two square comma two A T two मान लिया। ओके, एक काम करो, मैं इसको रफ करके ना इसको लिख लीजिए, पहले ऊपर वाला पार्ट लिख लीजिए, इसको मैं नहीं मिटा रहा हूँ, वीडियो को पॉज करके ऊपर लिख लो, मैं ऊपर मिटाने वाला हूँ, ठीक है। वीडियो को पॉज करके लिख लीजिए पहले ऊपर वाला पार्ट। तो सुनो, तो मान लो मैं कोई भी पैराबोला लिया, ठीक है। अभी मैं देखो इस पैराबोला को ये जो आर्बिट्रेरी पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, तो ये आपको देख के लग रहा होगा ये किसके लिए दिया हुआ है, y square equal to four a x के लिए दिया हुआ है ना। तो मैं y square equal to four a x he design करता हूँ, मान लो ये बना लिया, ठीक है। इसका कोई दो पॉइंट है, एक पॉइंट पी है, एक पॉइंट क्यू है। पी पॉइंट क्या है, a T one square comma two a t. देखो पी पॉइंट को मान सकता हूँ ना, ये कौन सा पैराबोला है, ये y square equal to four a x है, तो पी को क्या मान सकते हैं, a t square comma two a t, है ना, a t square comma two a t कल बताए हुए हैं, लास्ट क्लास में बताए हुए हैं। सिमिलरली आज के क्लास में हम लोग ये देख रहे हैं कि अगर दो पॉइंट है यहाँ पे पी और क्यू, तो पी को मान लो, इसको भी तो मानना पड़ेगा ना मुझे, तो एक को टी वन मान लेते हैं, एक को टी टू मान लेते हैं, है ना। अगर ये फोकल कॉर्ड है तो ये फोकस से पास करेगा, तो जानते हो टी वन और टी टू में क्या रिलेशन होगा, उनके मल्टीपल करने पे माइनस वन के इक्वल आएगी। T one into T two minus one के इक्वल होगा। जैसे स्लोप में दो परपेंडिकुलर लाइन का slope M one into M two minus one होता है ना, वैसा ही यहाँ पे T one into T two minus one के इक्वल होगा। टी वन और टी टू क्या है, ये एंड ऑफ फोकल कॉर्ड का जो एंड है ना उसका पैरामीटर, पैरामीटर है, ठीक है ना, पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट होना है, उसी को पैरामीटर बोलते हैं। टी यहाँ पे पैरामीटर होता है, तो T one T two parameter है पी और क्यू का। नेक्स्ट है, if the chord P Q is focal chord, मान लो वही कह रहे हैं कि ये फोकल कॉर्ड हो गया, तो इसका लेंथ के बारे में बात हो रही है। तो देखो अगर मैं बोलूं कि ये अगर टी होगा बच्चों, तो टी टू के जगह पे क्या लिख सकते हैं बताओ, T one into T two equal to minus one होता है। ये अगर टी होगा तो टी टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन बाई टी। तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस माइ स्क्वायर होगा तो वन बाई टी स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा minus two a one by T, ठीक है ना। अभी समझेंगे इसको अच्छे से, समझ लेंगे और अच्छे से समझेंगे। तो अगर मान लो पी क्यू फोकल कॉर्ड है, जहाँ पे इफ पी इज दिस, अगर पी ये है तो then the length of focal chord P Q is this, a into a into T plus one by T का होल स्क्वायर। ये क्या है, length of focal chord P Q है। तो पहले ये दोनों लिख लीजिए, इनको मैं प्रूफ करके बताता हूँ, फिर बाकी के प्रॉपर्टीज भी प्रूफ करके बताऊंगा। इसको लिख लो पहले, फिर दोनों को एक साथ प्रूफ करेंगे, लिख लीजिए। नाउ फोकल कॉर्ड का पहला प्रॉपर्टी प्रूव करना है। अब, अब यहाँ पे हम लोग करेंगे पहला प्रॉपर्टी फोकल कॉर्ड का। क्या होता है पहला प्रॉपर्टी, अगर मान लो कोई भी फोकल कॉर्ड पैराबोला का है अगर एक एंड पॉइंट टी वन है, टी वन एक एंड पॉइंट का पैरामीटर टी वन है, दूसरे एंड का पैरामीटर टी टू है, तो उनके T one into T two minus one के इक्वल होता है, जो पहले प्रॉपर्टी में देखे हैं। तो चलो इसको प्रूव करते हैं। मैं कौन सा पैराबोला लेके यहाँ पे समझा रहा हूँ, y square equal to four a x लेके समझा रहा हूँ। बाकी के तीन पैराबोला को सॉल्व कीजिए करके आप भी ऐसे ही उसको प्रूव करिएगा और देखिएगा क्या रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। फिर उसके लिए मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूंगा, वो आप लोग का होमवर्क रहेगा बाकी के तीन पैराबोला के लिए। तो देखो यहाँ पे कैसे प्रूफ करेंगे, देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये पी क्यू एक स्ट्रेट लाइन है, इसका ये कुछ तो एक्स एक्सिस से एंगल बना रहा होगा, थीटा मान लो बनाएगा तो टेन थीटा इसका स्लोप कहलाएगा, इसका एंगल टेन थीटा इसका क्या कहलाएगा, स्लोप कहलाएगा, थीटा अगर एंगल बनाएगा। तो बताओ जो पी एफ का स्लोप होगा, जो इस पार्ट का स्लोप होगा, वही तो नीचे वाले भी पार्ट का स्लोप होगा। क्यों? क्योंकि ये एक ही स्ट्रेट लाइन है ना। जितना जो ये मान लो कोई एक्स एक्सिस है जैसे और ये वाई एक्सिस हो गया, तो इसका जो स्लोप होगा मान लेट से एम इक्वल टू वन, मतलब 45 डिग्री एंगल बना रहा होगा, तो ये पूरे स्ट्रेट लाइन का स्लोप है। तो इसके अगर कोई दो पार्ट को मैं कट कर दूं, इस वाले पार्ट का अगर स्लोप पूछूं और नीचे के इस वाले पार्ट का स्लोप पूछूं, तो ये दोनों भी कितना एक्स एक्सिस से 45 एंगल ही बना रहा होगा। तो उस लाइन पे किसी भी पार्ट का स्लोप क्या होगा, वन ही होगा। तो सिमिलरली वही वाला कंसेप्ट, यही इसी कंसेप्ट को यहाँ पे हम लोग अप्लाई करेंगे कि जो स्लोप यहाँ पे स्लोप ऑफ, देखो प्रूफ कैसे करेंगे, यहाँ पे slope of, slope of P F is equal to what, slope of P F Q होगा ना, slope of P F equal to slope of F Q होगा। एक ही स्ट्रेट लाइन है, इसका कुछ स्लोप होगा, जो इस वाले पार्ट का स्लोप होगा वही इस वाले पार्ट का स्लोप होगा, होगा ना। तो स्लोप होता क्या है, अगर किसी भी स्ट्रेट लाइन पे देखो कैसा भी कोई स्ट्रेट लाइन है और अगर इस पे मुझे दो पॉइंट पता है, अगर एक point x one y one है और दूसरा point let's say second first point is A and second point is B, और दूसरा पॉइंट अगर एक्स टू वाई टू है, तो इसका स्लोप होता है slope of A B, M से स्लोप को डिनोट करते हैं, तो slope of A B y one minus y two upon x one minus x two होगा। ओके, तो यहाँ पे यही वाला कंसेप्ट अप्लाई करेंगे। मान लो ये एक्स वन वाई वन है और नीचे वाला point x two y two है, तो क्या होगा, y one minus y two upon x one minus x two, या y two minus y one upon x two minus x one. अगर मैं वाई वन में वाई टू को सेपरेट किया हूँ तो नीचे भी एक्स वन में एक्स टू को सेपरेट करेंगे, एक्स टू में एक्स वन नहीं करेंगे। हाँ, अगर ऊपर y two minus y one करेंगे तो नीचे x two minus x one करेंगे। तो यही वाला कंसेप्ट यहाँ पे अप्लाई करना है, तो क्या हो जाएगा, बताओ पी एफ का स्लोप क्या हो जाएगा, टू एटी, वाई वन अपना टू एटी है, Y one minus Y two क्या है zero, upon X one minus X two, X one क्या है A T one square minus X two, X two क्या है A, equal to slope of F Q. F Q का स्लोप निकालते हैं तो एफ क्यू का स्लोप क्या हो जाएगा, इस केस में इसको मान लो ये एक्स वन वाई वन है और ये वाला पॉइंट क्या है एक्स टू वाई टू है, तो Y one minus Y two upon X one minus X two, तो zero up zero minus two A T two क्या हो जाएगा, zero minus two A T two upon A minus X one A है, A minus A T two square, okay. तो this minus zero क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, ये तो एज it is रह जाएगा, और अपॉन में ए कॉमन आ सकता है, ए कॉमन ले लिए तो T one square minus one equal to minus two A T two, zero minus this minus two A T two बचेगा, और यहाँ पे भी ए कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा वन माइनस टी टू और स्क्वायर, ठीक है। नाउ कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, two A two A cancel out हो गया, ऊपर ए से ए चला गया, अब तो कुछ नहीं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो ये टी वन में वन माइनस टी टू का होल स्क्वायर इंटू हो जाएगा, और माइनस ऑफ टी टू में, माइनस ऑफ टी टू में टी वन का whole square minus one into होगा, है ना। नाउ टी वन, ये ब्रैकेट ओपन करेंगे, T one minus T one into T two का square equal to minus of T two into T one का होल स्क्वायर, ये minus minus plus T two, ठीक है। अब क्या करो आप, अ, सबको एक साइड ले लेते हैं, ठीक है, सबको एक साइड ले लो, तो यहाँ से कुछ, अ, कॉमन, अगर कॉमन लेंगे तो वही चीज़ हो जाएगी। एक काम करो, इसको इधर ले लो, एक ही साइड ले लो सबको, T one minus of T one T two का होल स्क्वायर प्लस इसको इधर ले लेंगे तो क्या होगा, T two minus of T one का whole square minus of T two, है ना, इक्वल टू जीरो। क्या किया मैं, टी वन को लिखा as it is, T one into T two का whole square as it is लिखा, इसको इधर माइनस है इस साइड लाएंगे, एल एच एस में लाएंगे तो प्लस हो जाएगा, ये टी टू भी लाएंगे तो ये भी प्लस हो गया, ठीक है। तो यहाँ तक लिखिए, पहले यहाँ तक लिखिए, फिर आगे करते हैं। यहाँ तक लिख लियो, अब आगे देखते हैं। तो यहाँ से काम करो, ये जो टी वन है ना और ये टी टू एक साथ लिख दो, टी वन टी टू को एक साथ लिख लो, T one minus T two एक साथ लिख लिया, ठीक है। और इन दोनों से ना, अ, T one into T two plus में निकालो या माइनस में निकालो, आप, अ, निकाल सकते हो, माइनस में निकाल लो, माइनस में T one into into T two common निकाल लो, T one T two minus में कॉमन निकाल लें तो ये माइनस निकाल लें, यहाँ पे क्या बचा, प्लस में टी टू बच रहा है, प्लस में बच रहा है। एक काम करो प्लस में ही बाहर निकालो, कोई दिक्कत नहीं है, आगे प्लस में भी निकाल सकते थे आप, माइनस में भी, लेकिन मुझे टी वन टी टू के एक फैक्टर बनाना है यहाँ पे, तो प्लस में T one T two common निकाला तो यहाँ पे क्या बचा, minus of T two, minus of T two प्लस ऑफ टी वन बच रहा है, देखो इसके लिए कर रहा था मैं, plus of T one equal to zero. तो देखो क्या आ गया अपने पास, अपने पास आ चुका है T one minus T two plus T one into T two, इसको एडजस्ट कर दो, टी वन पहले लिख लो, T one minus T two equal to zero. अब देखो इन दोनों टर्म से क्या कॉमन आ रहा है, T one minus T two common आ रहा है, तो T one minus T two common ले लिए, इंटू में क्या बचा, one T one minus T two, देखो यहाँ से कॉमन लिए तो यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो वन बच रहा है, वन बच रहा है यहाँ पे, और प्लस में यहाँ पे कॉमन ले लिए तो यहाँ पे क्या बचा, T one into T two सिर्फ बच रहा है इक्वल टू जीरो। तो देखो यहाँ पे दो फैक्टर जीरो के इक्वल है, तो या तो ये जीरो होगा या तो ये जीरो होगा। तो पहले ना T one minus T two को जीरो के इक्वल रखता हूँ, तो देखो टी वन टी टू को जैसे ही जीरो के इक्वल रखेंगे तो वहाँ से क्या प्रूव हो जाएगा, टी वन और टी टू इक्वल है। अगर T one T two equal होगा तो देखो फोकल कॉर्ड में टी वन और टी टू अगर इक्वल होगा तो ये पी क्यू दो अलग अलग पॉइंट ना होके एक ही पॉइंट हो जाएंगे। सोचो जरा, T one T two equal होके मान लो टी दे दिया तो ये A T square comma two A T, तो दूसरा भी A T square comma two A T होगा, तो ये पी और क्यू दो अलग अलग पॉइंट ना होके एक ही पॉइंट हो जाएंगे ना। ये कब अलग अलग होगा, देखो ए और टू ए तो कांस्टेंट है, ये दोनों तो सेम ही होगा, इन दोनों को पी और क्यू को कौन अलग कर रहा है, टी अलग कर रहा है, टी का वैल्यू। अगर टी का वैल्यू सेम हो जाएगा तो ए और टू ए तो सेम है, यहाँ भी वही देगा और यहाँ भी वही देगा, तो ये सेम पॉइंट हो जाएगी। तो सेम पॉइंट पी जहाँ है वहीं पे क्यू, तो फोकल कॉर्ड कैसे बनेगा, ये तो एक पॉइंट बन जाएगा ना, कॉर्ड तो बनेगा नहीं। तो इसलिए ये T one minus T two अगर ऐसा होगा तो ये टी वन और टी टू इक्वल हो जाएगा। तो सिंपल यहाँ पे लिख दीजिए, ये क्या होगा, not possible. ये शॉर्ट में पी एस बी एल लिख रहा हूँ, पी एस बी एल मतलब पॉसिबल, शॉर्ट में लिखा हूँ मैं, ठीक है ना, not possible है। अब या तो ये देखो, ये तो जीरो के इक्वल हो नहीं सकता, ये तो नहीं हो सकता, not possible है, तो ये होगा। तो one plus T one into T two को जीरो के इक्वल रखा तो T one into T two किसके इक्वल आ गया, माइनस वन के इक्वल आ गया। यही तो प्रूव करना था, आया समझ में। तो इसके बाद मैं यहाँ से समझाया हूँ, तो बस यही प्रूव करना था। अब दूसरा प्रूव करेंगे length of ten, length of focal chord कैसे आता है, A into T plus one by T का होल स्क्वायर। तो पहले इसको लिख लीजिए, फिर सेकेंड प्रॉपर्टी प्रूव करते हैं। चलो फोकल कॉर्ड का लेंथ फाइंड आउट करते हैं। फोकल कॉर्ड का length A into T plus one by T का होल स्क्वायर कैसे होता है, ये सेकेंड प्रॉपर्टी है, इसको भी ध्यान रखना है। फोकल कॉर्ड का लेंथ टी क्या है, पैरामीटर है। तो देखो यहाँ पे ना अगर पी का coordinate A into A T T square comma two A T होगा तो क्यू का कोऑर्डिनेट क्या होगा, A by T square comma two A by T. ये कैसे होगा, नहीं ये यहाँ पे ना माइनस हो जाएगा, ये यहाँ पे माइनस कर लो। देखो ये minus two A by T करो, कैसे, देखो अगर ये मान लो A T one square comma two A T one होता और ये वाला point A T two square comma two A T two होता है ना, तो T one into T two क्या होता है, T one into T two minus one के इक्वल होता है। तो टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus one by T one. और अगर मैं टी वन को टी रखा हूँ तो टी टू की वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस वन बाई टी। अगर मैं इसको टी रख दिया तो इसको मिटा दो, ठीक है ना, इसको रफ कर दिया, तो टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, टी टू के जब जगह पे क्या रखेंगे, माइनस वन बाई टी का होल स्क्वायर, तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा। और इस टी टू के जगह पे भी माइनस वन बाई टी रखेंगे तो यहाँ पे स्क्वायर नहीं है तो ये माइनस रह जाएगा, ठीक है। तो क्यू का कोऑर्डिनेट क्या है, रुको अच्छे से लिखता हूँ। क्यू का कोऑर्डिनेट है minus A by, sorry, A by T square comma minus two A by T, ठीक है, ये क्यू का कोऑर्डिनेट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, तो देखो इसका लेंथ कैसे होगा, length of focal chord P Q की length P Q equal to क्या हो सकता है, P Q equal to P F plus F Q होगा, है ना, एफ फॉर फोकस है। पी क्यू का length P F plus F Q होगा, है ना। अब देखो नाउ ये जो पी एफ है, हम कह सकते हैं क्या डेफिनेशन ऑफ फोकल कॉर्ड के, सॉरी डेफिनेशन ऑफ parabola का डेफिनेशन क्या कहता है कि किस parabola पे कोई भी मूविंग पॉइंट का डिस्टेंस जितना फोकस से होता है उतना ही डिस्टेंस डायरेक्ट्रिक्स से होता है। तो ये जो पी एफ है, पी क्यू इक्वल टू, ये जो पी एफ है क्या होगा, ये पी एम के इक्वल होगा, ये और ये लेंथ इक्वल है, पी एफ के जगह पे मैं पी एम लिख दिया, प्लस उसी सिमिलरली ये भी तो parabola पे ही है, क्यू पॉइंट भी तो parabola पे है, तो ये क्यू एफ, ये जो लेंथ क्यू एफ होगा, अब इसके रिस्पेक्टिव ये डिस्टेंस होगा, तो ये क्यू एन के इक्वल होगा। जितना डिस्टेंस फोकस से होगा उतना ही डिस्टेंस डायरेक्ट्रिक्स से होगा, यही तो कहता है डेफिनेशन ऑफ parabola. तो ये हो गया क्यू एफ और ये क्यू एन, ओके। अब देखो पी एम को, पी एम को मैं P A plus A M लिख सकता हूँ, पहला ये हो गया, प्लस पी एम को क्या लिखेंगे, P A plus A M. Similarly Q N को, क्यू एन को क्या लिखेंगे, Q B plus B N, Q B plus B N, ये हो गया, है ना। अब समझते हैं ये जो पी ए है, देखो पी ए कितना है, पी ए उतना ही है जितना ये वाई एक्सिस से जितना आगे है। पी ए कितना होगा, ये पी ए, ये वाला लेंथ कितना होगा, इससे जस्ट परपेंडिकुलर डाल दो आप नीचे, तो ये वाला लेंथ कितना होगा, ये वाला लेंथ उतना ही होगा ना जितना ये वाई एक्सिस से आगे है। वाई एक्सिस से कितना आगे है, देखो पी ए उतना ही होगा ना जितना ये वाई एक्सिस से आगे है, मतलब जितना ये एक्स कोऑर्डिनेट है। जैसे मान लो मैं यहाँ पे कोई पॉइंट बनाया, लेट से ये टू कॉमा फोर है, तो ये पॉइंट वाई एक्सिस से कितना आगे है, जितना हम एक्स एक्सिस से चले हैं, एक्स एक्सिस पे जितना दूर चले हैं, कितना दूर चले, दो यूनिट चले हैं, तो ये डिस्टेंस कितना होगी टू, और ये वाला डिस्टेंस टू होगा और ये वाला डिस्टेंस फोर होगा। तो इसी तरह ये वाला, ये वाई एक्सिस है ना, ये वाला डिस्टेंस कितना होगा जो एक्स कोऑर्डिनेट है, तो पी ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, A T square plus A M, A M का लेंथ, लेंथ कितना हो जाएगा, ए देखो वर्टेक्स से ये ए लेंथ पे होता है, उतना ही पीछे वर्टेक्स पे ये डायरेक्ट्रिक्स भी होता है। वर्टेक्स मिड पॉइंट होता है ना, वर्टेक्स क्या होता है, बीच में होता है डायरेक्ट्रिक्स और फोकस के। तो वर्टेक्स से जितना आगे फोकस है उतना ही वर्टेक्स से उतना ही पीछे क्या होगा, डायरेक्ट्रिक्स होगा। तो ये वाला लेंथ ए हो गया, okay, A M. Similarly Q B कितना होगा, क्यू बी कितना होगा, जितना इसका एक्स कोऑर्डिनेट है, तो plus A by T square plus B N कितना होगा, बी एन भी ए होगा, बी एन भी ए होगा। तो देखो यहाँ पे ए प्लस ए इनको ऐड किया तो A plus A two A हो गया। या काम कीजिए, हर जगह से ना आप ए कॉमन ले लो, एक ए कॉमन ले लो, तो ए कॉमन ले लिए तो ये हो गया T square plus one plus one by T square plus one, okay, one plus one कितना होगा, टू, तो ये हो गया T square plus one by T square plus two. अब टू को, टू को क्या लिख सकते हैं, टू के जगह पे T into one by T लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं, ये कैंसिल हो गया तो वन ही हो जाएगा। तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है क्या, A square plus B square plus two A B, A का मतलब क्या है टी, ए स्क्वायर की जगह पे क्या है टी स्क्वायर, बी के जगह पे क्या है वन बाई टी, तो ये बी स्क्वायर हो गया, और टू ए बी, तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है। तो ये क्या लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है टी प्लस, ये क्या लिखा हुआ है ए इंटू, ये लिखा हुआ है T plus one by T का होल स्क्वायर। तो ये आया ना समझ में, ये क्या हो गया A square plus B square plus two A B, A के जगह पे टू रख, टी रखो, बी के जगह पे वन बाई टी रखो, two A B, T into one by T cancel out होकर सिर्फ टू बचेगा यहाँ पे। तो ये हो गया A into A into A plus B का होल स्क्वायर, मतलब T plus one by T का होल स्क्वायर। ये क्या हो गया, लेंथ ऑफ फोकल कॉर्ड हो गया। अगर आपको फोकल कॉर्ड का किसी भी एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट पता हो या फिर आपको किसी भी एक पॉइंट का पैरामीटर पता हो तो आप लेंथ ऑफ फोकल कॉर्ड निकाल सकते हैं। तो चलिए ये अपना आ गया लेंथ ऑफ फोकल कॉर्ड, ठीक है, सेकेंड नंबर समझ गए। चलो थर्ड प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं। अब नेक्स्ट बाकी के प्रॉपर्टीज आज से क्लास में बस मैं समझा देता हूँ लिख के, नेक्स्ट क्लास में उसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो इसको पहले लिख लीजिए। देखो यहाँ पे बाकी के मैं प्रॉपर्टीज ऑफ फोकल कॉर्ड लिख दिया हूँ, ये आप एक बार अभी वीडियो को पॉज कीजिए और लिख लीजिए पहले, ठीक है। पहले पूरा प्रॉपर्टी लिख लो। और हाँ सुनो, इस प्रॉपर्टी को जब लिखोगे ना तो जब प्रॉपर्टी फाइव और प्रॉपर्टी सिक्स, प्रॉपर्टी फाइव लिखने के बाद दो चार लाइन छोड़ देना, एक फिगर बनाऊंगा मैं, डायग्राम बना के समझाऊंगा, वो डायग्राम आपको भी समझ, लिखना है, बनाना है। और प्रॉपर्टी सिक्स के बाद भी पाँच छः लाइन छोड़ देना है। दोनों प्रॉपर्टी फाइव लिखोगे पाँच छः लाइन छोड़ देना, प्रॉपर्टी सिक्स लिखोगे वहाँ पे भी पाँच छः लाइन छोड़ देना, ठीक है। तो पहले वीडियो को पॉज करके ये जितने भी प्रॉपर्टीज़ हैं इसको पहले लिख लीजिए, फिर आगे का अभी एक एक करके फिर समझाऊंगा मैं, लिख लो पहले।
लिख लिए हो तो चलो इस प्रॉपर्टी को समझते हैं। पहला देखो इसको ना मैं नेक्स्ट क्लास में प्रूव करके समझाऊंगा, तो आज बस समझा दे रहा हूँ। क्या कह रहा है, the length of, देखो लेंथ ऑफ फोकल कॉर्ड का दो फॉर्मूला पढ़े हैं, एक पढ़े हैं a into T plus one by T का होल स्क्वायर, और दूसरा ये पढ़ रहे हैं आज हम लोग four A cosec square theta, four A cosec square theta. कोई भी फोकल कॉर्ड अगर एक्स एक्सिस से थीटा एंगल बनाता है, मतलब अगर किसी भी फोकल कॉर्ड का इंक्लिनेशन, इंक्लिनेशन या ऐसा समझिए एक्स एक्सिस के पॉजिटिव डायरेक्शन से अगर थीटा एंगल बनाता है तो उस फोकल कॉर्ड का लेंथ होगा four A cosec square theta. A क्या है, ये अगर parabola y square equal to four A x है तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये फोर ए के साथ जो ए होता है वो ए है, ठीक है। ये हो गया property number third. Property number four लिखा हुआ है कि ये जो सेमी लेटस रेक्टम होता है, देखो लेटस रेक्टम का लेंथ फोर ए होता है, तो सेमी मतलब half of latus rectum, half of length of latus rectum, तो ये टू ए हो जाएगा। तो ये जो टू ए होता है ना, ये फोकल, ये जो पी, देखो ये पी और ये क्यू, ये फोकल कॉर्ड है, तो ये P F, P F and F Q मतलब फोकल कॉर्ड का ये टुकड़ा, इनका क्या होता है, हार्मोनिक मीन होता है। देखो हार्मोनिक मीन का मतलब होता है, और जैसे हार्मोनिक प्रो, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का जस्ट उल्टा, जैसे कोई भी नंबर फॉर एग्जांपल, जैसे मान लो ए बी सी अगर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है तो one by A, one by B और वन बाई सी ये किस चीज़ में हो जाएगा, ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन में हो जाएगा। अगर A B C, let's example, जैसे मान लो थ्री फाइव और एट, जैसे कि एग्जांपल लेते हैं थ्री, अ, फाइव और सेवन, हाँ ये थ्री फाइव सेवन दो दो का डिफरेंस है, ये किस चीज़ में है, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है। तो इसका जस्ट जब मैं रेसिप्रोकल ले लूँगा ना तो one by three, one by five, one by seven ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन में आ जाएगा, ठीक है। तो इनका हार्मोनिक मीन कैसे निकालेंगे, तो देखो, देखो जैसे कोई भी तीन नंबर है, लेट से मान लो ए बी सी, अगर बोले ये हार्मोनिक प्रोग्रेशन में है तो one by A, one by B और वन बाई सी ये उसका अपोजिट ले लेंगे, बस अपोजिट करते रहना है, ठीक है ना। तो ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हो जाएगा। तो अर्थमेटिक मीन कैसे निकालते हैं, one by B equal to one by A plus one by C, है ना, होगा ये। इसका क्या हो जाएगा, A plus C upon A C, one upon B, तो ये यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी ए हो गया। और अच्छा अच्छा यहाँ पे हम ट्वाइस होगा ना, ट्वाइस ऑफ हार्मोनिक मीन निकालने, देखो कैसे निकालते हैं arithmetic mean, this but minus this, one by B minus one by A equal to one by C minus one by B होगा। यहाँ से आपका one by B, two by B, two बटे B equal to one by A one by C होगा। उसी तरह यहाँ पे निकाला गया है, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो कहा गया है वो कल अच्छे से नेक्स्ट क्लास में समझाऊंगा। तो क्या कहा गया है कि अगर कोई फोकल कॉर्ड पी क्यू है जिसका पी और क्यू क्या है, एक्सट्रीमिटी है, देखिए आपके कॉपी में लिखा हुआ है पी और क्यू क्या है, एंड पॉइंट है, मतलब एक्सट्रीमिटीज हैं फोकल कॉर्ड के। तो जो सेमी लेटस रेक्टम होगा फोर टू ए होगा वो हार्मोनिक मीन होगा पी एफ के और एफ क्यू के। कल इसको मैं उसको प्रूव करके नेक्स्ट क्लास में समझाऊंगा। अब आते हैं आगे, ठीक है। ये प्रॉपर्टी नंबर फोर है। प्रॉपर्टी नंबर फाइव और सिक्स प्रूव करके नहीं देखेंगे कभी, उसको बस समझ लेते हैं, ठीक है। उसका प्रूफ का जरूरत है नहीं। क्या कह रहा है देखो, फोकल डिस्टेंस जानते हो ना, किसी भी पॉइंट का फोकस से जो डिस्टेंस होता है उसको फोकल डिस्टेंस बोलते हैं। जैसे मान लो, जैसे किसी भी, देखो यहाँ पे किसी भी पॉइंट का फोकस से जो डिस्टेंस होता है ना, उसको हम लोग जानते थे फोकल डिस्टेंस। तो फोकल डिस्टेंस का फॉर्मूला भी याद करवाए थे आप लोग को। अगर y square equal to four a x अगर parabola है तो उसका फोकल डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ए प्लस एक्स। अगर माइनस फोर ए एक्स होगा तो a minus x, x square equal to four a y होगा तो a plus y, x square equal to minus four a y होगा तो ए माइनस वाई उसका फोकल कॉर्ड हो जाएगा। वही यहाँ पे करना है, वही सॉरी वो नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे फोकल कॉर्ड क्या हो, देखो ये वाला लेंथ, ये अगर मैं पी क्यू की बात करूँगा ना तो पी क्यू की बात करूँगा तो वो फोकल कॉर्ड कहलाएगा। लेकिन फोकल ये पी क्यू की बात ना करके मैं सिर्फ पी से एफ तक की बात करूँगा तो वो फोकल डिस्टेंस कहलाएगा। इसी फोकल डिस्टेंस को ना फोकल लेंथ भी बोलते हैं। इसी फोकल डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ भी बोलते हैं। तो अगर मैं इस पी एफ को डायमीटर मानते हुए एक सर्कल बनाऊं, ठीक है ना, इस पी एफ को मान लो, ये मेरा थोड़ा रफ स्केच है, उतना अच्छा नहीं बन रहा होगा, तो इस पी एफ को मैं अगर डायमीटर मानते हुए एक सर्कल बनाऊं तो वो सर्कल हमेशा टेंजेंट एट वर्टेक्स को टच करेगा, जरूर करेगा, ये ध्यान रखना, चाहे कैसा भी parabola हो, कोई भी parabola हो, सारे parabola के लिए वैलिड है कि अगर कोई भी सर्कल मैं बनाऊं पी एफ को डायमीटर मानते हुए तो वो हमेशा टेंजेंट एट वर्टेक्स को टच करेगा। और लास्ट प्रॉपर्टी जो मैं बताया हूँ वो बताया हूँ, अगर किसी भी फोकल कॉर्ड का लास्ट सिक्स्थ वाले का, कि किसी भी फोकल कॉर्ड को अगर डायमीटर मानते हुए अगर मैं एक सर्कल बनाऊं तो वो हमेशा किसको टच करेगा, डायरेक्ट्रिक्स को टच करेगा। तो ये आप फिगर ना, रुको मैं फिगर अच्छे से बना लेता हूँ, फिर समझ तो गए हैं। तो देखिए बच्चों मैं फिगर बना दिया हूँ, ये पाँच फिफ्थ नंबर में जो आप जगह छोड़े होगे वहाँ पे लिखना है, इसको बना लीजिएगा और इसको सिक्स्थ वाले में बना लीजिएगा। तो हमने क्या सीखा, अगर फोकल कॉर्ड का, देखो मैं तुमको समझाने के लिए बस बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है हाफ नहीं होता है, मैं बस समझाने के लिए बोल रहा हूँ। जैसे देखो ये फोकल कॉर्ड, ये पी क्यू, ये क्यू है ना, ये फोकल कॉर्ड, ये parabola है। पी क्यू को अगर पूरे लेंथ को अगर आप डायमीटर मानते हुए parabola बनाओ, सॉरी सर्कल बनाओ, तो वो हमेशा ना डायरेक्ट्रिक्स को टच करेगा। वो हमेशा किसको टच करेगा, डायरेक्ट्रिक्स को टच करेगा। मतलब directrix is always tangent on the circle whose diameter is the focal chord. Okay, next tangent at vertex, जैसे इस सर्कल, इस parabola में टीवी क्या है, वाई एक्सिस ही है, तो हमेशा टेंजेंट एट वर्टेक्स सर उस वाले टेंजेंट, उस वाले सर्कल का टेंजेंट होगा जो सर्कल का डायमीटर फोकल लेंथ होगा या फोकल डिस्टेंस होगा। अगर मैं टोटल से डायमीटर बनाता तो वो डायरेक्ट्रिक्स को टच करता, और अगर हाफ को, हाफ नहीं होता है, बस समझाने के लिए बोल रहा हूँ, हाफ को लेके बना रहा हूँ तो वो टेंजेंट एट वर्टेक्स को बना रहा है, ठीक है ना। पी से लेके एफ तक का बनाऊंगा तो टेंजेंट एट वर्टेक्स को टच करेगा, और अगर मैं पूरा ले लूंगा फोकल कॉर्ड तो वो किसको टच करेगा, डायरेक्ट्रिक्स को टच करेगा। ये फिफ्थ के बाद जो जगह छोड़े होंगे वहाँ पर बना लीजिए, सिक्स के पास बाद जो जगह छोड़ेंगे वहाँ पर बना लीजिए। कल के क्लास में एक बस हम लोग four A cosec square theta proof कर लेंगे, ये प्रॉपर्टी अच्छे से पढ़ के आइएगा, फिर इन प्रॉपर्टीज़ पे क्वेश्चन करेंगे। और कल के ही क्लास में हम लोग क्या करेंगे, जल्दी से पहले ना टेंजेंट ऑफ the parabola पढ़ लेंगे, ठीक है। प्रूफ करेंगे एक क्वेश्चन करके, टेंजेंट ऑफ the parabola पढ़ लेंगे, फिर क्वेश्चन ही क्वेश्चन कर लेंगे फिर काफ़ी सारा, ठीक है। तो ये बना लीजिए, समझ में आया होगा तो ठीक है, चलो बना लो इसको, आज के लिए इतना ही।